जय हिंद। आज के इस वीडियो में हम लोग बारहवीं कक्षा के गृह विज्ञान मतलब होम साइंस विषय के चैप्टर नंबर तीन पर चर्चा करेंगे। होम साइंस मतलब गृह विज्ञान चैप्टर नंबर तीन, जिसका नाम है असमर्थ तथा अयोग्य बालकों की विशेष आवश्यकता। मतलब जो असमर्थ बालक होते हैं, असमर्थ जो किसी काम को पूरा पूरा करने में सक्षम न हो या करने के लायक न हो, उसे असमर्थ कहते हैं। तथा अयोग्य जो योग्य न हो, ऐसे बालकों की विशेष आवश्यकताओं पर आज के इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले जानें कि असमर्थ या अपंग बालक किसे कहते हैं। असमर्थ बालक या अपंग बालक किसे कहते हैं? तो आपका उत्तर होगा वे व्यक्ति या वे बालक जो शरीर के किसी अंग कमजोर होते हैं, वे व्यक्ति जो शरीर के किसी अंग से कमजोर होते हैं, जिस कारण वे सामाजिक कार्यों का निर्वाह नहीं कर पाते हैं, ना ही वह समूह का हिस्सा बन पाते हैं, असमर्थ या अपंग बालक कहलाते हैं। मतलब वह व्यक्ति या वह बालक जो शरीर के किसी अंग से कमजोर होते हैं, जिस कारण वे तो सामाजिक कार्य का निर्वाह नहीं कर पाते हैं और न ही समूह का हिस्सा ही बन पाते हैं, तो ऐसे बालक को हम असमर्थ या अपंग बालक के नाम से जानते हैं। अब सवाल होगा तो असमर्थता की स्थिति, मतलब बालक असमर्थ क्यों हो जाता है, कोई बालक अपंग क्यों हो जाता है? तो विद्वानों के माने तो विद्वानों ने बालक की असमर्थ होने के तीन कारणों का उल्लेख किया है। पहला, असमर्थता के तीन कारक होते हैं। पहला, क्षति, मतलब बच्चा जब जन्म लिया तो जन्म के समय ही उसके शरीर का कोई अंग क्षतिग्रस्त हो गया, या जन्म लेने के बाद भी किसी दुर्घटना के कारण उसका कोई अंग क्षतिग्रस्त हो गया। असक्षमता, असक्षमता मतलब सामान्य उम्र के बच्चा से अगर किसी का बुद्धि लब्धि का विकास रुक गया तो जो सामान्य बच्चा कर पाता है, कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो नहीं कर पाएंगे, उसको असक्षम कहेंगे। और विकलांगता, हाथ पांव का छोटा हो जाना, टूट जाना, इन कारणों से वह ना ठीक से लिख पाता है, चल सकता है, ना खा पाता है, ना अच्छा से बैठ पाता है, तो ऐसे को हम विकलांग कहेंगे। अब प्रश्न है तो असमर्थता के क्षेत्र कितने हैं, असमर्थता को कितने कैटेगरी में बांटा गया है? तो आपको बता दें कि असक्षमता या असक्षम समर्थता के तीन क्षेत्र हैं। पहला शारीरिक असमर्थता या अक्षमता, शरीर से जो व्यक्ति देखने में ही असक्षम लगे, लूल्हा लंगड़ा, काना बहरा, मतलब शरीर से असक्षमता बालक, मानसिक जो मस्तिष्क से असक्षम हो। तीसरा सामाजिक असक्षमता, मतलब सामाजिक गतिविधियों में भाग नहीं लेने वाला, मतलब असमर्थता या अक्षमता के तीन कैटेगरी हैं। पहला शारीरिक असक्षमता, मानसिक अक्षमता, सामाजिक अक्षमता। ये जो शारीरिक असक्षमता है इसके छह कैटेगरी हैं। शारीरिक असक्षमता के कितने कैटेगरी हैं? छह कैटेगरी हैं। पहला गतिशीलता, मतलब जो शारीरिक रूप से असक्षम होगा वह गतिशील नहीं होगा। जैसे कोई विकलांग हो पैर से, तो सामान्य बच्चा के दौड़ के कहीं किसी स्थान पर जल्दी पहुंच जाएगा, लेकिन यह गतिशील नहीं हो पाएगा, वह दौड़ नहीं सकता है। रीढ़ की हड्डी से संबंधित कुछ लोग बच्चे ऐसे होते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं होते हैं जिनकी रीढ़ की हड्डी वक्र हो जाती है तो वो सीधा नहीं खड़ा हो पाता है। बहरे तथा कम सुनने वाले बालक, कुछ ऐसे भी होते हैं जो देखने में सामान्य लगते हैं, लेकिन कई बार वह सुन नहीं पाते हैं। और कुछ ऐसे हो जो सुनते तो है लेकिन कम, सामान्य लोग तुलना में कम सुन पाते हैं। पूर्णता अंधा बालक जो देख भी नहीं पाता है, उसको सड़क पार करने के लिए एक रूम से दूसरे रूम में जाने के लिए किसी व्यक्ति के सहयोग की जरूरत होती है। कमजोर नज़र वाले बालक, मतलब कमजोर नज़र वाले बालक वह बालक होगा जो किसी एक निश्चित दूरी के बाद या एक निश्चित दूरी से पहले किसी वस्तु को या किसी चित्र को या किसी अक्षर को स्पष्ट नहीं देख पाता है। और अपंग बालक। मानसिक असक्षमता के कैटेगरी की बात करें तो मानसिक असक्षमता के तीन श्रेणी हैं: मंद बुद्धि वाले बालक, प्रति प्रतिभाशाली बालक और भाषा दोष वाले बालक। सामाजिक असक्षमता की बात करें तो सामाजिक असक्षमता में आ जाएगा समस्याग्रस्त बालक, पिछड़े या धीमी गति से सीखने वाले बालक, संवेगात्मक कुसमायोजित बालक, समाज विरोधी व्यवहार वाले बालक और अपराधी बालक।
तो ये रहा असक्षमता के क्षेत्र। आगे चर्चा करें तो कहता है प्रश्न एक नया कि कम सुनने वाले बालक को शिक्षा प्रदान करने के लिए किन किन विधियों का प्रयोग करना चाहिए। जो बच्चा कम सुन पाता हो, सुनने में सक्षम नहीं हो, तो ऐसे बच्चे को हम कम सुनने वाले बालक कहेंगे। और कम सुनने वाले बालक को यदि आप शिक्षा देना चाहते हैं, पढ़ाना लिखाना चाहते हैं, तो उसे शिक्षा कैसे देंगे? तो पहली बात, भाषा चिन्ह विधि से। कम सुनने वाले बालक को हम भाषा चिन्ह विधि से, श्रव्य दृश्य विधि से और श्रवण विधि से, मतलब कहानी वगैरह सुना सुना करके तब उसको हम शिक्षा देने का काम करेंगे। उसके बाद एक विशेष बात जान ले कि अंधे बालक को शिक्षा खेल विधि से देना चाहिए। यदि कोई आपसे प्रश्न करे कि यदि एक बच्चा अंधा हो तो अंधे बालक को आप शिक्षा किस विधि से देंगे, तो आपको बता दें अंधे बालक को शिक्षा खेल विधि से देना चाहिए। दूसरा, अंधे बालक को संगीत में निपुण बनाया जा सकता है, क्योंकि जो अंधा होगा उसके लिए सबसे जो बढ़िया क्षेत्र है वह संगीत का क्षेत्र है। अगले टॉपिक की हम बात कर लें तो कम अंधा बालक की शिक्षा व्यवस्था कैसे दे। मैंने बालक कम अंधा है, पूर्ण अंधा नहीं है, वह कुछ कुछ देख पा रहा है, तो वैसे बच्चों को शिक्षा कैसे देनी चाहिए? कहता है कि जो बच्चा कम अंधा हो, मतलब कुछ कुछ देखने में सक्षम हो, तो ऐसे बच्चों का इनका पाठ्यक्रम विद्यालय अलग हो, मतलब कम अंधे बालक का पाठ्यक्रम भी अलग हो, मतलब पुस्तक भी अलग हो, सिलेबस अलग हो, उसका विद्यालय भी क्या हो, अलग हो। ब्लैक बोर्ड उचित स्थान पर होनी चाहिए, इनका जो ब्लैक बोर्ड हो उचित स्थान पर, ताकि वह वहां बैठकर आसानी से देख सके। कक्षा में प्रकाश की पूर्ण व्यवस्था होनी चाहिए, मतलब जो कम अंधा बालक हो उसकी कक्षा में प्रकाश की संपूर्ण व्यवस्था हो ताकि वह स्पष्ट देख सकें। अक्षर को बोर्ड पर बोल कर लिखना चाहिए, मतलब शिक्षक का कर्तव्य होगा कि बोर्ड पर यदि कुछ लिख रहा हो तो ये नहीं कि चुपचाप लिख दे, बोलते हुए लिखे, ताकि बच्चा सुनकर भी लिख ले, बोर्ड देखने की जरूरत ना पड़े। और बालक के साथ मित्रवत व्यवहार होने चाहिए। जो अंधा बालक हो या कम अंधा बालक हो, मित्रवत व्यवहार करेंगे तो पढ़ाई के प्रति उसकी रुचि बनी रहेगी। अगला प्रश्न है, अपंग बालक को किन किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है? मतलब जो बालक अपंग है, जो बालक विकलांग है, तो अपंग या विकलांग बालक को किन किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है? तो आपको बता दें, आप उत्तर लिखेंगे कि अपंग बालक को कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, जैसे लोग उसका मजाक उड़ाते हैं। सही बात है, आपके आसपास में ही कोई आपका मित्र एक आँख से काना होता है, एक पैर से नहीं चल पाता है तो आप उसको कन्हा, लंगड़ा जैसे शब्द से उसको संबोधित करते उसका नाम रख के नहीं बुलाते हैं। तो ये लोग उसको विकृत अंग के नाम से मजाक उड़ाते हैं, जो ठीक नहीं है। घर से विद्यालय जाने में भी दिक्कत होती है। सामान्य बच्चा अपने घर से बड़ी आसानी से विद्यालय पहुंच जाता है, अगर वह विकलांग हो तो बड़ी परेशानी होती है जाने में, देर भी लगता है उससे। तीसरा, विद्यालय में छत पर लिफ्ट या स्लोप होना चाहिए। अगर वो बच्चा पढ़ना चाहता हो तो जिस विद्यालय में वह विकलांग बच्चा पढ़ रहा हो, अपंग बच्चा पढ़ रहा हो, अगर उसका कक्षा, पहले तो उसका कक्षा ग्राउंड फ्लोर में ही होनी चाहिए, लेकिन यदि संभव नहीं हो ग्राउंड फ्लोर में पूरी शिक्षा दे पाना तो छत पर जाने के लिए जो लिफ्ट होना चाहिए या स्लोप वाली सीढ़ी होनी चाहिए, ताकि सीढ़ी पर बच्चा बैठ जाए और आसानी से ऊपर चला जाए। अब अगला प्रश्न है, तो बालकों के दोषपूर्ण अंग के क्या कारण है? मतलब किसी बालक का कोई अंग दोषपूर्ण हो जाता है तो अंग के दोषपूर्ण होने के पीछे वजह क्या है, रीजन क्या है, कारण क्या है? तो आपको बता दें कि बालकों के अंग के दोषपूर्ण होने के कई कारण हैं। पहला, निम्न सामाजिक तथा आर्थिक स्तर। सामान्यतः देखेंगे विकलांगता का प्रतिशत सबसे ज्यादा निम्न मध्यम वर्गीय या गरीब परिवार में देखने को मिलता है। विकलांगता के प्रतिशत के दृष्टिकोण से देखा जाए तो सबसे ज्यादा विकलांगता का प्रतिशत गरीब तबके के, जिसका जीवन स्तर बहुत नीचा वहां देखने को मिलता है, क्योंकि उसकी सामाजिक और आर्थिक स्तर दोनों ही कमजोर है, वह उसका उपचार नहीं करवा पाता है। दूसरा, दोषपूर्ण वातावरण। दोषपूर्ण वातावरण मतलब विकलांगता को प्रभावित करने वाला एक दोषपूर्ण वातावरण भी है। अगर वातावरण स्वच्छ है तो विकलांगता का स्तर देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन वातावरण दूषित हो, दोषपूर्ण हो, तो दोषपूर्ण वातावरण भी विकलांगता के लिए, अपंगता के लिए जिम्मेवार कारक है। और जन्मजात दोष, जन्म से ही बच्चा में किसी प्रकार की कमी हो गई तो यह भी विकलांगता के लिए जिम्मेवार कारक है। अगला प्रश्न है, दोषपूर्ण अंग वाले बालकों की आवश्यकता को लिखें। मतलब जो बालक दोषपूर्ण अंग वाले हैं या विकलांग हैं, उन्हें किन किन चीजों की जरूरत होती है, इस बात का उल्लेख करें। तो आपको बता दें कि दोषपूर्ण अंग वाले बालक की आवश्यकता है, नंबर एक, इन बालकों में हीनता का भावना नहीं आने देना चाहिए। पहला बात कि जो दोषपूर्ण अंग वाले बालक है, यदि आप उसका संपूर्ण विकास करना चाहते हैं तो उनके अंदर हीनता की भावना नहीं आनी चाहिए, मतलब उसका मजाक नहीं उड़ाइए, इसकी आलोचना नहीं करनी चाहिए। मान लिया कोई नहीं चाहता है कि मेरा कोई अंग क्षतिग्रस्त हो जाए, सब सुंदर और स्वस्थ दिखना चाहता है, तो हमें उसकी आलोचना नहीं करनी चाहिए। इन्हें कौशल सिखाना चाहिए, कोई ना कोई गुण उसके अंदर सिखा देना चाहिए ताकि वह स्वावलंबी बन सके। इनमें समायोजन की भावना विकसित करनी चाहिए, मतलब समाज में कैसे एडजस्ट करें, ऐसा उसे बना देना चाहिए और ऐसे बालकों का व्यक्तित्व सामान्य ढंग से विकसित करना चाहिए, मतलब इसका सामान्य ढंग से व्यक्तित्व विकसित करना चाहिए। और अगला प्रश्न है, मंद बुद्धि के बालकों के शिक्षा के प्रबंध के लिए क्या करना चाहिए? मंद बुद्धि के बालकों के शिक्षा के प्रबंध के लिए क्या करना चाहिए? मतलब जो बच्चा मंद बुद्धि का है, मतलब विषय को देर से सीख पाता है, नहीं सीख पाता है, तो ऐसे बच्चों को पढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए? तो मंद बुद्धि के बालकों को पढ़ाने के लिए आपको विशेष विद्यालय की स्थापना करनी चाहिए। मतलब एक ऐसा विद्यालय होना चाहिए जहां मंद बुद्धि के सब हो, क्योंकि समान कैटेगरी को होगी तो उसमें हीनता नहीं आएगी और सीख मिलेगा बड़ी आसानी से। दूसरा, सामान्य बालकों से विशेष प्रबंध के साथ शिक्षा देनी चाहिए और सामान्य बालकों से या तुलना में मंद बुद्धि के जो बालक उसको विशेष प्रबंध के साथ, मतलब उसके सामने एक ही बात को बार बार दोहरानी चाहिए ताकि सुनते सुनते उसे याद हो जाए। तीसरा, ऐसे बालकों में प्रशिक्षित तथा विशिष्ट शिक्षकों की से शिक्षा दिलवानी चाहिए। जो मंद बुद्धि के बालक हो उसको सामान्य टीचर से नहीं पढ़वाना चाहिए, उसके लिए प्रशिक्षित और विशिष्ट जो शिक्षा के क्षेत्र में महारत हासिल किया हो वैसे शिक्षकों से पढ़वाना चाहिए, ताकि उसके अंदर एक से बढ़कर एक तकनीक होती है कि बच्चों के दिमाग में कैसे ज्ञान की बातों को डाल दिया जाए। अगला है तो हम प्रतिभाशाली बालक कौन होगा? सुनते होंगे, अरे मंद बुद्धि का बालक है, अरे ये तो बड़ी प्रतिभाशाली है। तो प्रतिभाशाली बालक होगा कौन, उसकी विशेषता क्या होगी? तो प्रतिभाशाली जो बालक होते हैं उसकी पहली पहचान ऐसे बालक को मित्र कम होते हैं। आप बचपन से अभी तक बारहवीं तक की कक्षा में पूरा कर लिए तो आप देखे होंगे, आप महसूस करेंगे कि जो बच्चा चाहे वह लड़का हो या लड़की हो, पढ़ने में यदि जीनियस होगा, तेज होगा, तो वैसे बच्चे थोड़ा स्वार्थी होते हैं और उन जिस कारण उसके पास मित्र कम होता है, तो ऐसे बच्चे अपना मित्र कम बनाते हैं। दूसरा, ऐसे बालक समाज के प्रत्येक क्षेत्र में होता है, मतलब प्रतिभाशाली जो बालक होगा समाज के प्रत्येक क्षेत्र में होगा। तीसरा, ऐसे बालक कई बार अपनी जिज्ञासा को, मतलब मन में उठ रहे प्रश्न को शांत करने के लिए शिक्षक से प्रश्न करता है और शिक्षक शिक्षक उसके उत्तर नहीं दे पाता है, तो अपनी कमी को शिक्षक छुपाने के लिए क्या करते हैं, बच्चे को डांट कर बैठा देते हैं। अब भाषा दोष वाले बालकों बालक कौन कौन होते हैं? मैंने भाषा दोष वाले बालक कौन कौन होते हैं? तो भाषा दोष वाले जो बालक होते, पहला उच्चारण में दोष, मतलब कुछ ऐसे बच्चे हैं जो उच्चारण शुद्ध नहीं कर पाते हैं। अब उच्चारण की हम बात करें तो उच्चारण में जैसे वह तलाबे श और मूर्धन्य श बोलने में अंतर नहीं कर पाएगा, क को च बोलेगा, र को ल बोलेगा, तो वह उच्चारण में दोष होगा। दूसरा, वाणी विकार, स्पष्ट नहीं बोलेगा, हकलाएगा, तुतलाएगा। वाक्य संरचना में दोष, मतलब वाक्य को सही से वह नहीं जो शब्दों को जो वाक्य निर्माण उससे नहीं हो पाएगा। और शब्द के अर्थ संबंधी दोष, वह दो शब्दों का स्पेलिंग थोड़ा सा मिस्टेक कर दिया जाए लेकिन दोनों का अर्थ एक ही बताएगा। जैसे अंग्रेजी में एक होता शब्द D E A R dear और D double E R dear, दोनों को डियर ही पढ़ते हैं लेकिन दोनों का मतलब अलग अलग होता है। लेकिन जो बच्चा भाषा दोष वाले होंगे वह दोनों में अंतर नहीं कर पाते। अब है समाज विरोधी व्यवहार वाले बच्चों की क्या विशेषता है। समाज विरोधी व्यवहार वाले बच्चों की क्या विशेषता है? तो आपको बता दें कि समाज विरोधी व्यवहार वाले बच्चों की विशेषता नंबर एक में आज्ञा का पालन नहीं करता। मतलब समाज विरोधी जो बालक होते हैं वह जल्द अन्य की बात तो छोड़ दे, अपने माता पिता और अपने शिक्षक की आज्ञा का ही पालन नहीं करता है। दूसरा, हमेशा लड़ाई झगड़ा करता रहता है। समाज विरोधी बालक की पहचान हमेशा लड़ाई झगड़ा करेगा। तीसरा, चिंतन की भावना नहीं होती, सोचता ही नहीं है कि इसका परिणाम क्या होगा। चौथा अंतर है, समाज के विकास के लिए अनुपयुक्त होता है। ऐसा बच्चा समाज में रहेगा तो अपने साथ साथ अन्य बच्चों को भी वह खराब कर देगा, दूसरों को सताता है। हमेशा समाज विरोधी जो बालक होगा दूसरों को तकलीफ देगा, सताएगा। चलते चलते किसी का सामान तोड़ देना, पत्थर उठाकर कुत्ता को मार देना, किसी के खिड़की के कांच को तोड़ देना, तोड़ फोड़ जहां रहेगा वहां तोड़ फोड़ करेगा, ये इसकी पहचान है। फिर एक मन में होगा तो अपराधी बालक किसे कहते हैं? सामान्य से कुछ बातें हैं, छोटी छोटी प्रश्न हैं कि अपराधी बालक किसे कहेंगे, या अपराधी बालक कौन है, या अपराधी बालक किसे कहेंगे। तो ये सामान्य सी बात है कि अपराधी बालक उस बालक को कहेंगे जो समाज द्वारा बनाए गए कानून और नियमों की अवहेलना करता है। माने वह बालक जो समाज के द्वारा बनाए गए कानून की अवहेलना करता है, समाज के द्वारा बनाए गए कानून को नहीं मानता है, तो ऐसे बालक को हम अपराधी बालक के नाम से जानते हैं। तो प्रश्न है, अपराधी बालक के कौन कौन गुण होगा, हम कैसे कहेंगे कि यह बालक अपराधी होगा? पहला, वह बातों को नहीं मानेगा, चोरी करेगा, मारपीट करेगा, आत्महत्या का भी गुण उसमें होगा, झूठ बोलेगा, मद्यपान करेगा, हड़ताल करेगा, विद्यालय से भागेगा, धोखा देगा, बेईमानी करेगा, गुस्ताखी करना, आवारागर्दी करना, तोड़फोड़ करना, कक्षा में हमेशा हंसना, सीटी बजाना, ये अपराधी बालक की पहचान है।
अगला है सामाजिक असक्षमता से युक्त बालक की विशेषता क्या है? मतलब सामाजिक असक्षमता से युक्त बालक की क्या विशेषता है, क्या आवश्यकता है? तो जो सामाजिक असक्षमता से युक्त बालक होगा उसकी जरूरत क्या है? तो ऐसे बच्चों के शिक्षक अभिभावक को चाहिए, गार्जियन को चाहिए, माता पिता को चाहिए कि विशिष्ट शिक्षक से पढ़वाए। दूसरा, उसके रुचि के अनुसार उसको काम दे। तीसरा, समय समय पर उसका मार्गदर्शन करते रहें, उसके उसे सभी प्रकार की सुविधाएं निःशुल्क सरकार के द्वारा दी जाना चाहिए और उसके लायक माहौल पैदा कर करके उसे ठीक किया जा सकता है। और है सामाजिक असक्षमता से युक्त बालक की पहचान कैसे करेंगे? हम कैसे जानेंगे कि यह बालक सामाजिक असक्षमता से युक्त है? पहचानने का तरीका क्या है? तो सामाजिक असक्षमता से युक्त बालक के लिए हमको उनकी कठिनाई को समझना होगा और कठिनाई को समझकर उसके समस्या का समाधान करना पड़ेगा। तो आज के क्लास में इतना ही, धन्यवाद।